Audio Jungle.
Anupgarh jyoti channel में आप सबका स्वागत है। अब रुख करते हैं खबरों की ओर। रायसिहनगर के ग्राम पंचायत अड़सठ एनपी में आत्मा योजना अंतर्गत रबी किसान गोष्ठी का आयोजन किया गया। जैविक खेती, जैविक जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई, जिसमें कृषि विभाग के उप महानिदेशक जीआर मटोरिया, भंवर सिंह राठौड़, मोटिवेटर जैविक गुरु रायसिंहनगर कृषि विभाग के पृथ्वीराज विनोद डेलू व कृषि विभाग के अनेक अधिकारी कृषि प्रवेशक पहुंचे। पूर्व सरपंच भीम सिंह, प्रतिनिधि हंसराज, पूर्व सरपंच सतीश चावला, तेज सिंह राठौड़, खानू राम जी, कैलाश जी नायक, सुरेंद्र राठौड़, हनुमान सिंह राठौड़ आदि किसान उन्होंने गोष्ठी में पहुंचकर उनके विचार सुने। अनेक गांव से सरपंच प्रगतिशील किसान सीताराम 24 पीटीडी मनीराम पूनिया सांवतसर पदमपुर ने भी किसान गोष्ठी में भाग लिया। जैविक खेती को खेती को बढ़ावा देने के लिए हर संभव प्रयास किए जाएं। बीमारियों से बचा जा सकता है, जैसे कैंसर आदि रोगों से बचाव किया।
अड़सठ एनपी ग्राम पंचायत में आज जो जैविक खेती को लेकर जो आज प्रोग्राम रखा है उनके बारे में विचार व्यक्त करें।
अड़सठ एनपी ग्राम पंचायत में जो है वहाँ एक जीरो बजट फार्मिंग व जैविक खेती के जागरूकता अभियान के तौर पर एक किसान गोष्ठी का आयोजन किया गया है और उसमें विशेष रूप से पूरे राजस्थान में जो जागरूकता अभियान चला रहे हैं पीलीबंगा भंवर सिंह जी पीलीबंगा वो आए हुए हैं और विभाग के अधिकारी और कर्मचारीगण आए हुए हैं। और इस समय की महती आवश्यकता है कि वास्तव में जैविक खेती की तरफ काश्तकारों को आना चाहिए और इससे जो है ज़्यादा से ज़्यादा जैविक उत्पादन लेकर के आज जो खान पान की वजह से बीमारियां हो रही है, शुद्ध खाना मिल रहा है, उसको शुद्ध खाना मिले और अच्छा पोषक तत्वों वाला खाना मिले, इसलिए जैविक उत्पादन और जैविक खेती को बढ़ाना आज के समय की आवश्यकता है। और इसी को बढ़ावा देने के लिए, काश्तकारों में जागरूकता लाने के लिए जो है ये आज की गोष्ठी का आयोजन किया गया है। और इसी क्रम में गोष्ठी हम कल गंगानगर में और परसों सूरतगढ़ में भी एक एक गोष्ठी का आयोजन कर रहे हैं, ताकि पूरे ज़िले में एक वातावरण बने और जैविक खेती का क्षेत्र बढ़े, उत्पादन बढ़े, काश्तकारों की आय भी बढ़े और बाकी सब जगह जो है स्वस्थ भोजन श्रृंखला खाने को मिले सभी को।
ये पहला आयोजन है गंगानगर जिले में।
इस जागरूकता अभियान का पहला कार्यक्रम है। बाकी हम प्रधान वो प्राकृतिक कृषि विकास योजना में, जब परंपरागत कृषि विकास योजना में भी इस तरह के कार्यक्रम होते रहते हैं, ट्रेनिंग्स चलती रहती है काश्तकारों की, लेकिन इस जागरूकता अभियान का ये पहला कार्यक्रम।
मैं रामस्वरूप नायक आज अड़सठ एनपी ग्राम पंचायत में आत्मा योजना के अंतर्गत किसान गोष्ठी का आयोजन किया गया है, जिसमें जीरो बजटिंग खेती जैविक जागरूकता अभियान का शुरुआत की गई है। मेरे साथ प्रगतिशील किसान मनीराम जी जो सांवतसर से हैं, उनसे मैं बात करूंगा कि वो जैविक खेती के बारे में कुछ बताएं।
जैविक खेती जो है वो इसलिए ज़रूरी है जितना जिंदा रहना है, और रासायनिक खेती का परिणाम हमारे सामने है। इसलिए कुदरती खेती, प्राकृतिक खेती और वो सारी की सारी जो खेत के अंदर जितने भी अपशिष्ट पदार्थ हैं और हमारे पशुओं के जो मूत्र है, गोबर है, उन पे आधारित सारी एक प्राकृतिक प्रक्रिया से उसको हम तैयार करते हैं। मैं तो इस पे यही बात करना चाहता हूँ कि ये हमारी आगे आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, हमारी तीसरी पीढ़ी ज़िंदा नहीं रहेगी। ये पूरे दुनिया के वैज्ञानिकों की रिपोर्ट है। और जो अन्न है, किसान अन्नदाता कहा गया है। आज जो रासायनिक खेती जो हिंदुस्तान में 1970 के दशक में आई, और उससे पहले हम कुदरती खेती करते थे, जैविक खेती होती थी, तो वो उस समय एक परिवार में बारह-बारह बहन भाई होते थे और कोई भी अन्न की कमी से भूख नहीं मरा। तो हम अब कैसे मर सकते हैं? वैसे पूरी दुनिया में रिपोर्ट आ चुकी है, food and agriculture organisation FAO जो यूएनओ का है, उसको सवाल दिया गया था कि जैविक खेती यदि प्राकृतिक खेती हम करते हैं तो क्या उत्पादन पे क्या असर पड़ेगा, जनता कहीं भूखी तो नहीं मर जाए। उन्होंने कहा कि जैसे रासायनिक खेती का पूरा सिस्टम आया, वैसे प्राकृतिक जैविक खेती का पूरा सिस्टम आए। उसके लिए हमें प्राथमिकता पे सारी सरकारों को, दुनिया की सरकारों को अपने बजट में प्राथमिकता देनी होगी। खेती उत्तम है, कृषि प्रधान देश है, लेकिन हमारी बजट में कहाँ प्रधानता है? ये कृषि बजट तीसरे नंबर पे भी नहीं है। और आज हमारी जो युवा पीढ़ी है वो सारी की सारी किधर जा रही है? नौकरियों की तरफ। क्यों? कि खेती को तो घाटे का सौदा बना दिया। खेती घाटे का सौदा नहीं है, खेती जीवन की पद्धति है, लाइफ लाइन है।
और इसमें घाटा बिल्कुल ही नहीं है। हम धरती माँ को एक बीज डालता है किसान, तीन महीने या छः महीने के अंदर सैकड़ों से हज़ारों बीज पैदा करके देती है धरती माँ हमें। इतना इनपुट और आउटपुट का जो अनुपात है वो किसी भी चीज़ में नहीं है। पहले बैंक में डालते थे वो पाँच साल के लिए दुगने होते थे, आजकल वो भी बंद कर दिया है। तो इतना गुणा उत्पादन और वो उत्पादन जो जीवन देता हो। तो ये जितने भौतिक चीज़ें हैं, ठीक है, ये हमारी सुविधाएं हैं, लेकिन हम इनको खा करके तो जिंदा नहीं रह सकते ना। जो जीवन है उसकी प्राथमिकता क्यों नहीं है? इसलिए। और दूसरा रोजगार सर्विस सेक्टर है वो कितना है? सात परसेंट, आठ परसेंट। जितने नौजवान आप कोचिंग सेंटरों में बैठे हैं उनमें नब्बे से ऊपर को तो घर को आना है वापस, वहाँ तो इतनी जगह ही नहीं है। वो घर आना उनका मौत के समान होगा और वो अपराध पैदा होगा। इसलिए खेती ही है वो सबको रोजगार देगी, पर्यावरण को ठीक करेगी और जीवन को स्थायी बनाएगी, जैव विविधता को कायम रखेगी। मेरा यही कहना है।
धन्यवाद।
Anupgarh jyoti चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.